Hi guys, welcome back in Getfastcook. और आज हम लेके आए एक ऐसी रेसिपी जो इंस्टेंट बनती है और ये है इंस्टेंट karele. जी हाँ, करेलों को आपने सुना होगा अक्सर दो घंटे पहले या तीन घंटे पहले नमक लगा के रखा जाता है, बट इस सब्जी में ऐसा कुछ भी नहीं है और इनको हम बनाएंगे बहुत स्वादिष्ट और बहुत मीठे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद इनकी स्किन ऊपर से हटा दी है, स्किन अच्छे से हटनी चाहिए। उसके बाद मैंने इनको अच्छे से दोबारा से वॉश किया, फिर गर्म पानी किया। पानी हमने आधा भगोना लिया और इतना लिया कि हमारे karele डूब जाएं। और इसमें डाला मैंने एक चम्मच नमक और आधी चम्मच हल्दी। अब इन दोनों को चीज़ों में डाल देंगे हम हमारे karele. karele डालने के बाद इनको हम इतना सॉफ्ट करेंगे कि हल्का सा जब हम दबा के देखें तो ये दब भी जाए और बिल्कुल गले भी नहीं। बिल्कुल नहीं गलाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो हमारे करेलों को पकने में करीब दस मिनट लगेंगे। दस मिनट में हमारी स्किन सॉफ्ट हो चुकी होगी और आप दबा के देख सकते हैं, दिखने में ही पता चल जाता है कि हमारी स्किन सॉफ्ट हो चुकी है। देखिए, तो चलिए करेलों को निकाल लेते हैं। निकाल के अच्छे से फिर से वॉश कर लेंगे और अब हम बनाएंगे इसकी फिलिंग। फिलिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं चार मीडियम साइज़ प्याज और इनको मैंने चॉप कर लिया। आप चाहे तो चॉपर में चॉप करें, मैंने रफली चॉप किया है। और इसमें डाली मैंने एक हरी मिर्ची और साथ में डाले बेसिक मसाले जिसमें मिर्च, धनिया, हल्दी और नमक और थोड़ा सा अमचूर भी हम इसमें ऐड करेंगे और थोड़ी सी सौंफ और हींग। हींग ऑप्शनल है, हींग आप चाहे तो डालें चाहे तो अवॉइड करें। और अमचूर अच्छे से डालना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। फिर हमने अच्छे से जो हमारे karele थे उनका पानी निकाल दिया है, निचोड़ लिया है अच्छे से। पानी बिल्कुल निकल जाना चाहिए। और कुछ इस तरह से हमारे karele दिखने में लगेंगे। अंदर के बीज हमने निकाल दिए हैं। आप चाहें तो इस मसाले में ये बीज मिला सकते हैं अगर कच्चे हैं तो, और पक्के हैं तो आप ना मिलाएं क्योंकि इससे karele का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। फिर हमने फिलिंग करी। फिलिंग करने के बाद थोड़ा सा तेल लिया, उसमें हमने शैलो फ्राई किया करेलों को, क्योंकि karele हमारे पके हुए हैं तो थोड़े से तेल में ही हमारा काम हो जाएगा। karele हमने निकाल लिए हैं, जो बचा हुआ तेल है उसी तेल में हमने ये मसाला था जो बच गया था वो पकाना है। इसको पकने में करीब दो से तीन मिनट लगेंगे। और गाइस, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। कमेंट में बताएं कि आपको इस तरह के karele ki sabzi अच्छी लगती है या नहीं। और ये देखिए हमारे स्वादिष्ट मीठे karele तैयार हैं। एक बार इनको बना के देखिए, आप बार-बार इसी तरह से बनाएंगे। और ये karele ki sabzi तो हमारे घर में सबकी फेवरेट है। और कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा आप ऐसी सब्ज़ी खाते हैं या नहीं। Thank you so much.